दोस्तो इस बार board की परिक्षाएं दो बार होने वाली है और दोनों परिक्षाओं के अधार पर ही metric intermediate का result जारे किया जाएगा यह परिक्षाएं कब लिया जाएगा यानि कि दो term में आपनों का exam सुने वाला है फर्स term कब से लिया जाएगा और क्या pattern होगा second term exam कब होने वाला है क्या pattern होगा इस वीडियो में सारी जानकारी आपनों को बताऊंगा इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा अंतक देखेंगे दोस्तों सभी विद्यार्थियों का स्वागत है आपके अपने चैनल ABC Coaching YouTube चैनल में दोस्तों जितने भी विद्यार्थि जार्खन बोर्ट के अगामी यानि की 2022 में बोर्ट की परिक्षा में सामिल होने वाले हैं खास करके Matic Intermediate के विद्यार्थि इस वीडियो को पूरा अंतक देखेंगे इस वीडियो में सारी जानकारी आपनों को देने वाला हों कि 75% जो सिलेबस आपनों का है उसमें किस तरीके से जो है आपनों का एक्जाम फर्स्टर मिले आ जागा और सकेंटर मिले आ जागा सिरяж बस को किस तरीके से बाटा गया है इस वीडियो में सारे जानकरी आपनों को मिलेगी ठीक है तो दोस्तों आप इस यो को पूरा अंतंग देखना और दोस्तों आप चैनल पर पहली बारा आए तो चैनल को subscribe कर बैला आपको on कर, जरूर कर लिजेगा ताकि latest वीडियो की notification ज और दोनों परिक्षा आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट होने वाली है अगर मान के चले दोस्तों कोवीट की तिसरी लाहर के कारण सकेंड टर्म का एकजाम अगर नहीं हो पाता है तो फर्स्ट टर्म और आपका जो टेस्ट लिया जाएगा उसके अधार पर आपनों का परकासित होने वाला ठीक है जो कि बहुत बड़ी इंपोर्टेंट आप सभी के लिए है देखो यहां पर क्या लिखा है लिखा है कि दोनों परिक्षाओं के आधार पर जारी होगा मैट्रिक और इंटर्मीडियेट का रिजल यानि कि दोनों टर्म का जो एकजाम सोगा उनक ही मुल्यांकन के बाद मैट्रिक इंटर्मीडियेट का रिजल जारी किया जाएगा देखो आगे लिखा है कि अब तक की तयारी के अनुसार मैट्रिक और इंटर्मीडियेट परिक्षाओं के अधार पर ही होगा दूसरी परिक्षा नहीं हुई तो पहली परिक्षा के अधा में में लि जाएगी देखो यहाँ पर कह रहा है कि आपका जो इங्मों में में लिए are मैं भाएक बाटा गया है दोस्तों मैंने आपको पहले बताइ था कि हुआए 75% syllabus आपनों को पढ़ना है, कभर करना है और उसके अधार पर दो टर्में आपको एक्जामस होगा syllabus को भी दो भागों में बाटा गया है इसका भी वीडियो आने वाली है इसलिए आप चैनल को सस्क्राइब नहीं किये तो चैनल को सस्क्राइब करके रखना साथ में बैल आकों को ओन कर लिजएगा ताकि जैसे ही नई वीडियो आती है आपनों को नोटिफिकेशन मिल सके देखो इसमें आगे क्या लिखा है लिखाए कि पहली परिक्षा में आधे भाग के syllabus से प्रस्न पूशे जाएंगे जब कि दूसरी परिक्षा में से भाग से सवाल जो है पूशे जाएंगे सिलेबस जो दो खंड में बाटा आ गया है 75% आधा सिलेबस आपका फर्स्टर्म एक्जाम के लिए होगा और आधा सिलेबस सकेंटर्म एक्जाम के लिए होगा देखो आगे लिखाए कि बैठक में विभात के सन्यूक्त सचीव संदीब कुमार मादमिक सिक्षा के उपने देशक शिव्यांदर कुमार प्रात्मिक सिक्षा के उपने देशक परदीब चोबे जारकन सिक्षा प्रियोजना परिशज के परिशासी पदादिकारी जयांत कुमार मिस्रा राजिक कारिकरम पदादिकारी अभीनव कुमार आदी भी सामिल थे यानि कि जो बैठक हुई है जो मीटिंग हुई है कि किस तरीके से बच्चों का जो है अगामी बोर्ट परिक्चा 2022 के लिए तयारी किया जाए किस तरीके से उनका एक्जाम कंड़क्ट करा जाए उसके लिए जो बैठक हुई है इसमें कई सारे बदादिकारी भी सामिल हुए थे इसमें आगे बता है कि ओमार्शीट पर होगी पहली परिक्षा यादि कि फर्स्ट टर्म एक्जाम नवंबर दिसम्बर का जो होगा वो ओमार्शीट पर होगा आगे लिखाए कि नवंबर दिसम्बर मा में होने वाली परिक्षा में वस्तुनिष्ट परकार के प्रस्टने पूशे जाएंगे यादि कि अप्जेक्टिव टाई जिसमें की चार ओप्संस आपनों का राइट होगा उस ओप्संस को आपके ओमार्शीट में गोले को काला क पर ना है ठीक है आपने नाइंथ और अलेवंद में भी उसी तरीके से ओमार्शीट पर एक्जाम दिया था ठीक उसी परकार इस बात जो है फर्स्टर में एक्जाम से लिया जाएगा देखो आगे लिखा है यहाप बताया गया है कि विद्यार्थि ओमार्शीट पर उसका जबाब देंगे परस्ण पत्र जारकन ऐकेडमिक कौन्शिल द्वारा तयार किया जाएगा विद्यार्थि अपने स्कूल में ही पर इक्जाम से लिया जाएगा अगे लिखा है कि मार्श में होने वाले दूसरे भार की परिक्षा में प्रम प्रागत परकार की वस्तुनिष के अलावा यानि का objective के अलावा लगू उत्रे दिर्ग उत्री प्रसन आदी भी सामिल होंगे यानि कि objective के साथ साथ जो है जिस तरीकी यहां पर समझें जिस तरीकी 2021 में जो आपका एक्जाम्स का पैटन था उसी पैटन के अधार पर ही आपनों का जो है questions रहेगा 2022 में ठीक है या फैनल एक्जाम्स की बात कर रहा हूं सक्केंटर मार्च में जो होने वाली है ठीक है जो 2021 में जो पैटन बना गया था एक्जाम्स हुआ नहीं लेकिन उसी पैटन के अधार पन ही फैनल एक्जाम्स होगा मार्च में ठीक है देखो आगे यहां लिखा है कि इसमें करकारी स्कुलों में कक्षा तीन से बारवी तक की परती एक मा होने वाली मुल्यांकन परिक्षा भी जारी रहेगी यानि कि दूस्तों मैं आपको बता देना चाहूंगा कि कक्षा एक से लेकर एट तक ठीक है ध्यान देजाए क्षा एक से लेकर आट तक जो एक्जाम्स होन वाला बोट परिक्षा, फर्स्ट टर्म जो एक्जाम सोगा वो आपका वस्तुनिश्ट रहेगा, और सक्ट टर्म में जो है वस्तुनिश्ट के अलावा दिर्ग उत्री, लगु उत्री प्रसने भी पूछे जाएंगे, जो कि आप से भी क्लिजाना बहुत इंपोर्टेंट है, और दोस्तो नेक्ट वीडियो आने वाली है, जिसमें मैंने बताया है की first term exam में कौन-कौन से subject की, कौन-कौन से chapter से question पूछे जाएंगे, और second term में कौन-कौन से chapter से कौन-कौन से सवाल पूछे जाएंगे, सारी चीज़े उस वीडियों बेघिलियर करके मैं बता दिया और दोस्तों चैनल पे पहली 12 चैनल को सस्क्राइब कर बैल आकोन को आउन कर लिजे ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकसन सबसे पहले आपको मिल सकते हैं चले दोस्तों मिलते हैं नेक्ष वीडियो में तब लग जाइन वन दे मातरम